Hello friends, welcome to Xmart Study YouTube channel. साथियों, आज भारत का भूगोल यानी indian geography के TOP 100 questions क्लास में करेंगे और ये क्लास पहला क्लास है, मॉक टेस्ट आपको लगाना है। आपको वो क्वेश्चंस करवाएंगे जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक है। परीक्षा में आने वाले indian geography के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए हुए। एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, SSC, MTS, CHSL, CGL, Bihar police, UP police, MP police, Delhi police, सभी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगा। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस पहले क्वेश्चन के साथ। तो सभी लोग क्लास को साथियों लाइक कर दीजिए और क्लास पसंद आए तो प्लीज़ अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, इससे आपको सारे क्लास का नोटिफिकेशन आएगा। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, हिडकल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो देखिए, हिडकल परियोजना से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिए हिडकल परियोजना जो है ये साथियों घाट प्रभा नदी पर स्थित है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, घाट प्रभा नदी। अगला है, भारत में सर्वाधिक कोयला भंडार पाए जाते हैं कहाँ? तो देखिए, भारत में सर्वाधिक कोयला का भंडार ये किस राज्य में पाया जाता है? तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी, झारखंड। साथियों आपको बता दें कि पूरे भारत में जितना भी कोयला का उत्पादन होता है उसका 40% केवल जो केवल है जो कि झारखंड राज्य से उत्पादन होता है। और झारखंड राज्य का जो धनबाद जिला है उसका एक शहर है झरिया, जो कि कोयला के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है। अगला क्वेश्चन है, भारत की जनसंख्या कब 100 करोड़ की हो गई थी? तो देखिए, भारत की जनसंख्या अभी वर्तमान में अगर देखें तो लगभग 135 करोड़ के आसपास है, लेकिन भारत की जनसंख्या कब 100 करोड़ की हो गई थी? तो करेक्ट है मई 2000 में, याद रखना मई 2000 में भारत की जनसंख्या 100 करोड़ की हो गई थी। अगला है, प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो साथियों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा, प्रथम जल विद्युत शक्ति केंद्र ये शिव समुद्रम में स्थापित किया गया था, याद रखिएगा शिव समुद्रम में। Option number D right answer है। मेट्टूर बांध किस नदी पर बांधा गया है? तो देखिए, मेट्टूर बांध की अगर बात करें तो साथियों ये कावेरी नदी पर बांधा गया एक बांध है, याद रखिए कावेरी नदी, राइट है ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है? यानी निम्नलिखित में से वह कौन सा राज्य है जिस राज्य में तांबा खनिज सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो देखिए राइट आंसर होगा option number D Rajasthan. Next है, राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है किसका? तो देखिए राजाजी नेशनल पार्क जो है ये किसके लिए फेमस है? तो राइट आंसर है एशियाई हाथी के लिए। Option number D correct answer हो जाएगा। अगला है साबरमती नदी किस शहर के किनारे बहती है? देखिए साबरमती नदी ये किस शहर के किनारे बहती है? राइट है Ahmedabad, option number B Ahmedabad Gujarat. श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए श्वेत क्रांति का संबंध दूध उत्पादन से है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। इसके प्रणेता कौन थे? तो साथियों डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और ये कब प्रारंभ हुआ था ऑपरेशन फ्लड के नाम से? तो 1970 ईस्वी में, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पश्चिम मानसून निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सर्वप्रथम प्रवेश करता है? आपको बता दें कि साथियों भारत में जो सबसे ज़्यादा वर्षा होती है वो इसी मानसून से होती है, जिसका नाम है दक्षिण पश्चिम मानसून। और ये सबसे पहले कहाँ प्रवेश करता है? तो केरल में। तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर डी केरल। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सहतूत रेशम उत्पादित करता है? तो देखिए सहतूत रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कर्नाटक। याद रखिए वैसे भी भारत का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक राज्य कर्नाटक ही है, ठीक है, कर्नाटक करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी। टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध डेगाना खान, डेगाना खान ये किस राज्य में स्थित है? तो देखिए टंगस्टन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है या जाना जाता है ये डेगाना खान, जो कि राजस्थान में स्थित है। राइट है ऑप्शन नंबर सी। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? साथियों ध्यान से देखिए, काफी अच्छा क्वेश्चन है। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये गोदावरी नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। भारत में खनिज के तेल के भंडार मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो ध्यान से देखिएगा, भारत में खनिज के तेल के भंडार जो हैं ये मुख्यतः किस प्रकार की चट्टानों में पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा अवसादी चट्टानों में, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? नेफा नगर या नेफा के नाम से भारत का कौन सा राज्य पहले जाना जाता था? तो बहुत ही ज़्यादा ये क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा Arunachal Pradesh, option number C. Kullu घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित है, यानी कुल्लू घाटी देखिए ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है साथियों, एचपी में। ये दो पर्वत श्रेणियों के बीच में स्थित है, वही आपको बताना है कि कुल्लू घाटी कौन से दो पर्वत श्रेणियों के बीच में अवस्थित है। तो देखिए याद रखिएगा धौलाधर तथा पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच में कुल्लू घाटी स्थित है हिमाचल प्रदेश राज्य में।
बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो देखिए बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा जो है, बुर्जिल तथा जोजिला दर्रा ये किस राज्य में स्थित है? तो साथियों जम्मू कश्मीर में। किस राज्य अथवा केंद्र शासित प्रदेश? तो जम्मू कश्मीर याद रखिएगा। अगला है सारगेसो क्या है? तो देखिए सारगेसो एक समुद्र का भी नाम है और सारगेसो जो है एक समुद्री घास है साथियों, इस समुद्री घास के नाम पर ही इसका नाम पड़ा था, तो याद रखिएगा समुद्री घास। अगला क्वेश्चन है, स्वेज नहर जलमार्ग के दोनों सिरों पर स्थित पतन युग्म कौन सा है? यानी मान लेते हैं ये स्वेज नहर है, ठीक है, यहाँ से ये स्टार्ट होता है ए पॉइंट पे और बी पॉइंट पे ये समाप्त होता है, तो ए पॉइंट और बी पॉइंट पर दो पतन स्थित है, ठीक है, उन दो पतनों का नाम कौन-कौन सा है यही आपको बताना है। तो देखिए एक तो पोर्ट सईद है साथियों और एक है स्वेज, ठीक है, तो याद रखिएगा पोर्ट सईद और, पोर्ट सईद और स्वेज, तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर डी। स्वेज नहर से एक बहुत ही ज़्यादा फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ता है? तो याद रखिएगा लाल सागर और भूमध्य सागर को। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्वेज नहर ये कब बनकर तैयार हुआ था? तो याद रखिएगा अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। चलिए आगे देखते हैं, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तो राइट आंसर है साथियों लगभग 27.3 दिन में। तो राइट है ऑप्शन नंबर सी। ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया? तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ग्रहों की गति का नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो जोन्स केपलर ने। राइट है ऑप्शन नंबर बी। शनि ग्रह का या शनि ग्रहों ग्रह को सर्वप्रथम किस खगोल शास्त्री ने देखा था? तो देखिए शनि ग्रह जो वलयों से घिरा हुआ है, रिंग्स से, तो शनि ग्रह को सर्वप्रथम किस खगोल शास्त्री ने देखा था? याद रखिएगा साथियों गैलीलियो ने, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किस विद्वान ने प्राकृतिक नियमों के आधार पर जनसंख्या सिद्धांत का प्रतिपादन किया है? तो देखिए राइट होगा माल्थस ने, ऑप्शन नंबर बी। माल्थस ने ही यही ये बताया था कि प्रत्येक 25 वर्ष के बाद जो जनसंख्या होती है वो दोगुनी हो जाती है, याद रखिएगा। अगला है, विश्व के कुल व्यापारिक ऊर्जा उत्पादन का सर्वाधिक भाग किस स्रोत से प्राप्त होता है? तो देखिए विश्व के कुल व्यापारिक ऊर्जा उत्पादन का सर्वाधिक भाग किस स्रोत से प्राप्त होता है? याद रखिएगा पेट्रोलियम से, ऑप्शन नंबर सी। रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर उतरने वाली हवा को संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में क्या कहा जाता है? तो देखिएगा रॉकी पर्वत के पूर्वी ढालों पर उतरने वाली हवा को संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा में क्या कहा जाता है? याद रखिएगा Chinook, option number B correct है।
विश्व भूगोल के क्वेश्चंस भी मैंने ऐड किया है, जो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, जो पूछा जाता है हमेशा। अगला है, विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो देखिए विश्व में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो याद रखिएगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन नंबर बी। वैसे पवन चक्कियों की भूमि नीदरलैंड को बोला जाता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता क्या होती है? तो साथियों देखिए डोलड्रम क्षेत्र जो होता है, जो भी डोलड्रम क्षेत्र होता है उसकी विशेषता ये होती है कि वहाँ का जो पवन होता है, हवा, वो बिल्कुल शांत रहता है और जो प्रेशर होता है, दाब, वो भी कम होता है। तो राइट होगा ऑप्शन नंबर डी, निम्न दाब एवं शांत पवन। प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो ये प्रसिद्ध भौगोलिक ग्रंथ है किताब उल हिंद, इसके लेखक हैं Al Biruni. Option number A right answer है। निम्नलिखित में से किस नगर को एम्पायर सिटी कहा जाता है? तो देखिए एम्पायर सिटी किसको कहा जाता है साथियों? न्यूयॉर्क शहर को। न्यूयॉर्क जो कि अमेरिका का एक बहुत ही बड़ा शहर है, अमेरिका का एक बहुत ही बड़ा शहर है ये न्यूयॉर्क, जिसको एम्पायर सिटी के उपनाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी सामुद्रिक नहर उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है? तो देखिए इनमें से कौन सी सामुद्रिक नहर है जो उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है? तो याद रखिएगा किल नहर। करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी। संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो देखिए संसार का जो सबसे बड़ा महाद्वीप है वो है एशिया महाद्वीप, ऑप्शन नंबर सी। विश्व में लावा निर्मित मैदानों में निम्न में से किस फसल की सर्वाधिक कृषि की जाती है? यानी जिस मैदानों में लावा का निर्माण होता है उन मैदानों में सबसे ज़्यादा कृषि किस फसल की की जाती है? तो याद रखिएगा कपास का। राइट है ऑप्शन नंबर बी कपास। रबड़ किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो साथियों देखिए रबड़ जो है ये किस प्राकृतिक प्रदेश की उपज है? तो विषुवतीय प्रदेश की। अगर आपसे पूछे पूरे विश्व में रबड़ का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है तो याद रखिएगा साथियों थाईलैंड में, थाईलैंड, ठीक है। और भारत में अगर पूछे तो भारत में सबसे ज़्यादा रबड़ का उत्पादन केरल में होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, सूर्य ताप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? अब देखिए मैप में, ठीक है, मैप में जो सूर्य ताप के समान अवधि वाले स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा आइसोहेल रेखा, ऑप्शन नंबर ए आइसोहेल। प्रवाल भित्तियां समुद्री प्रतिरूप है किसकी? तो देखिए जो प्रवाल भित्तियां होती है ये समुद्र में पाई जाती है, जो कि प्रतिरूप होती है उष्ण कटिबंधीय वर्षा वनों की। राइट है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, आकाश का सबसे चमकदार तारा कौन सा है? तो साथियों देखिएगा, आकाश का सबसे चमकदार तारा जो है उसका नाम है सीरियस, राइट है ऑप्शन नंबर डी। स्लेट और संगमरमर ये किस प्रकार की चट्टानें हैं? तो याद रखिएगा स्लेट और संगमरमर जो है ये कायांतरित चट्टान के उदाहरण है साथियों, कायांतरित जिसको हम रूपांतरित भी बोलते हैं, तो राइट है option number C. The great ocean trade मार्ग किस महासागर से होकर गुजरता है? तो ये क्वेश्चन साथियों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा द ग्रेट ओशन ट्रेड मार्ग ये उत्तरी अटलांटिक महासागर से होते हुए गुजरती है, ऑप्शन नंबर सी। सेकांकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद किन दो देशों के बीच में है? तो देखिएगा सेकांकू द्वीप के स्वामित्व का विवाद जो है ये साथियों चीन और चापा चीन और जापान दो देशों के बीच में है, तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी चीन और जापान। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश सर्वाधिक घना बसा हुआ है? तो इनमें से कौन सा देश है जो सबसे ज़्यादा घना बसा हुआ है, यानी जिसका घनत्व, जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? तो याद रखिएगा बांग्लादेश का, ऑप्शन नंबर डी। विश्व के शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए विश्व के जो शीत मरुस्थल हैं उनको अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो टुंड्रा प्रदेश के नाम से, ऑप्शन नंबर बी। अल्जीरिया ये कहाँ स्थित है? साथियों आपकी जानकारी के लिए बता दें अल्जीरिया दुनिया का सबसे ज़्यादा गर्म जगह है, ठीक है, और ये कहाँ पर स्थित है? तो सहारा मरुस्थल में। सहारा मरुस्थल जो कि अफ्रीका स्थित, अफ्रीका में स्थित है। विश्व में किस महाद्वीप में आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है? आदिम जनजाति किसको बोलते हैं? जो इंसानों को खा जाता है, ठीक है। अब देखिए आदिम जातियों की सर्वाधिक जनसंख्या ये अफ्रीका महाद्वीप में ही पाई जाती है, ऑप्शन नंबर बी। विश्व में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो याद रखिएगा ब्राजील, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस महासागर की प्रमुख विशेषता प्रवाल भित्ति है? तो सबसे ज़्यादा प्रवाल भित्ति ये प्रशांत महासागर में पाया जाता है, तो option number B right answer होगा। माल्थस के अनुसार जनसंख्या कितने वर्षों में दोगुनी हो जाती है? मैंने अभी आपको बताया था, तो याद रखिएगा 25 वर्षों में, ऑप्शन नंबर बी। मानस किस नदी की उपनदी है? तो साथियों देखिए मानस जो है ये एक उपनदी या सहायक नदी है, किस नदी की? तो ब्रह्मपुत्र नदी की, ऑप्शन नंबर डी। पेरियार वन्य पशु विहार किस राज्य में अवस्थित है? तो मैंने आपको बताया है जब भी पेरियार का नाम आए तो आपको केरल आंसर करना है। इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी केरल। भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो ध्यान से देखिए भारत में सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी है ये कौन सी है? तो Godwin Austen, option number A. Nanda Devi जीवमंडल किस राज्य में स्थित है? साथियों ध्यान से देखिए नंदा देवी जीवमंडल ये आपका उत्तराखंड में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, उत्तराखंड। जम्मू कश्मीर की राजधानी जो श्रीनगर है ये किस नदी के तट पर स्थित है? यानी श्रीनगर ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो याद रखिएगा झेलम नदी के तट पर, ऑप्शन नंबर डी।
सियाचिन ग्लेशियर क्षेत्र के ऊपर किसके मध्य झगड़ा है? तो देखिए सियाचिन ग्लेशियर को लेकर किन दो देशों के बीच झगड़ा है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। जायद मौसम में उगाई जाने वाली फसल कौन सी है? ध्यान से देखिएगा, जायद के मौसम में जो उगाई जाने वाली प्रमुख फसल है वह साथियों तरबूज। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, तरबूज, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पनियान तथा इरुला जनजातियां ये किस राज्य में निवास करती हैं? तो देखिए पनियान तथा इरुला ये एक प्रकार की जनजाति हैं और ये कौन से राज्य में निवास करती हैं? तो केरल राज्य में। राइट है ऑप्शन नंबर सी। चेन्नई में जाड़ों में वर्षा होती है किस मानसून से? अब देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून के बारे में मैंने आपको बताया, ठीक है, जिससे भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। लेकिन आपको याद रखना है कि दक्षिण पश्चिम मानसून से चेन्नई में वर्षा नहीं होता है। चेन्नई में जो वर्षा होता है वो होता है उत्तरी पूर्वी मानसून से, जिसको हम बोलते हैं साथियों लौटती हुई मानसून, और ये हमेशा जाड़ों के दिनों में होता है, नवंबर दिसंबर या अक्टूबर नवंबर में। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? तो देखिए अरब सागर में इनमें से कौन सी नदी गिरती है? तो माही नदी। Option number C correct answer है माही नदी। चलिए अगला है, भारत का सबसे बड़ा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? तो देखिए करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश। निम्न में से किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो साथियों बिहार का शोक कोसी नदी को कहा जाता है। कोसी नदी याद रखिएगा, कोसी नदी देखिए कोसी नदी को पहले जो है अरुणा नदी के नाम से जाना जाता था, यह भी आपको याद रखना है। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए राइट आंसर होगा गोदावरी। याद रखिए गोदावरी को दक्षिणी गंगा कहा जाता है या तो वृद्ध गंगा भी कहा जाता है, ठीक है। और याद रखिए प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी भी कहा जाता है गोदावरी नदी को। और एक चीज़ याद रखिए, अगर आपसे पूछे दक्षिण भारत की गंगा तो फिर कावेरी आएगा। दक्षिणी गंगा गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा कावेरी, इस पर कंफ्यूज नहीं होना है। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स यानी फूलों की घाटी स्थित है? तो देखिए फूलों की घाटी तो चमोली में स्थित है। चमोली जो कि नंदा देवी पर्वतमाला पर स्थित उत्तराखंड में स्थित है, तो करेक्ट होगा option number A Uttarakhand. Salal जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो देखिए राइट आंसर होगा option number B Jammu Kashmir में। भारत के उत्तर पश्चिम भाग में शीतकाल में वर्षा होती है किस मानसून से? अभी मैंने बताया उत्तर पूर्वी मानसून से, यानी लौटती हुई मानसून से, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। माफ करना यार, उत्तर पश्चिम भाग में पूछा है ना, माफ़ी चाहते हैं। देखिए भारत के उत्तर पश्चिम भाग में जो वर्षा होती है शीतकाल में वो होता है पश्चिमी विक्षोभ से, याद रखिए ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बिल्कुल। चलिए अगला क्वेश्चन है, विभाजन के कारण भारत का कौन सा उद्योग है जो बुरी तरह से प्रभावित हुआ? तो करेक्ट आंसर है जूट तथा रुई उद्योग। देखिए जूट तथा रुई का सबसे बड़ा उद्योग जो है या सबसे अधिक ये कहाँ पर होता है? तो बांग्लादेश में। और ये पहले तो बांग्लादेश पाकिस्तान भारत में ही था, तो विभाजन के बाद ये अलग अलग देश बन गया, इसमें सबसे ज़्यादा प्रभाव इसी उद्योग पर पड़ा था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नकदी फसल है? तो देखिए जायद के मौसम में उगाया जाने वाला, ठीक है, यहाँ पर तरबूज तो नहीं है, लेकिन यहाँ पर नकदी फसल, नकदी फसल मुझे दिख रहा है तंबाकू। बिल्कुल तंबाकू जो है साथियों ये नकदी फसल के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर डी। भारत का प्रमाणित समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है किसके समीप? तो याद रखिए इलाहाबाद के समीप, ऑप्शन नंबर सी। जौनपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो देखिए जौनपुर जो है ये गोमती नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। अगला है महानदी, महानदी नर्मदा तथा सोन नदियाँ ये कहाँ से निकलती हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अमरकंटक पहाड़ी से। काकरापार परियोजना किस नदी से संबंधित है? तो याद रखिएगा काकरापार परियोजना जो है ये किस नदी से संबंधित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ताप्ती नदी पर स्थित है ये काकरापार परियोजना, याद रखना। अगला है भारत में अधिकांश वन संपदा का मालिक कौन होता है? तो याद रखिए भारत में अधिकांशतः वन संपदा के मालिक राज्य होता है, राज्य सरकार, ऑप्शन नंबर डी। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे है, यानी सबसे कम साक्षरता किस राज्य का दर्ज किया गया था? तो करेक्ट है देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी ओडिशा। अगला है भारत का सर्वाधिक जस्ता उत्पादक राज्य कौन सा है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा तट पश्चिमी तट का भाग नहीं है? तो देखिए पश्चिमी तट का भाग काठियावाड़ तट, कोंकण तट, मालाबार तट तो है, लेकिन कोरोमंडल तट नहीं है, तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी। गुजरात में बड़ोदरा क्षेत्र की मोतीपुरा खान से कौन सा पत्थर निकाला जाता है? तो देखिए गुजरात में जो बड़ौदा बड़ोदरा क्षेत्र की मोतीपुरा खान है यहाँ से कौन सा पत्थर निकाला जाता है? तो याद रखिएगा सफ़ेद संगमरमर, ऑप्शन नंबर सी। संगमरमर की भूमि के नाम से प्रसिद्ध शहर कौन सा है? तो याद रखिए इटली, इटली को संगमरमर की भूमि के नाम से जाना जाता है, याद रखिए। अफ्रीका के किस देश में हुतू, देखिए हुतू तथा तुलसी जनजातियों के मध्य हिंसक युद्ध चल रहा है? तो याद रखिएगा रवांडा में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। निम्न में से कौन सा जलवायु प्रदेश फलों तथा शराब निर्माण के लिए विश्वविख्यात है? तो देखिए इनमें से कौन सा जलवायु प्रदेश है जो फलों तथा शराब निर्माण के लिए विश्वविख्यात है? तो याद रखिएगा भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सी वायु स्विट्जरलैंड से उत्तरी आल्प्स के विमुख ढाल पर बहती है? यानी इनमें से कौन सा हवा है जो स्विट्जरलैंड से उत्तरी आल्प्स के विमुख ढाल पर बहती है? तो देखिए राइट होगा फन, ऑप्शन नंबर ए।
पृथ्वी के द्रव पदार्थों के घनीभूत हो जाने से बनी चट्टानों को क्या कहते हैं? यानी वह चट्टान जो पृथ्वी के द्रव पदार्थों में या पदार्थों के कारण घनीभूत हो जाते हैं उनको क्या कहा जाता है? याद रखिए आग्नेय चट्टान, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से किसे रूस का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो राइट है साथियों ऑप्शन नंबर डी इवानोवो को। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी राइन नदी। दक्षिण अफ्रीका में स्थित किम्बरले ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी डायमंड्स यानी हीरा के लिए। यूरेनस के कितने उपग्रह हैं? यूरेनस यानी अरुण ग्रह, और इसके कितने उपग्रह हैं? तो याद रखिएगा साथियों 27, ऑप्शन नंबर ए। सम भूकंप रेखा का आकार प्राय कैसा होता है? तो देखिए जो सम भूकंप का रेखा होता है उसका आकार जो है वो अनियमित होता है, बिल्कुल अनियमित, ऑप्शन नंबर बी। ज्वालामुखी गतिविधियों से किस प्रकार की झील बनती है? तो याद रखिएगा ज्वालामुखी गतिविधियों से किस प्रकार की झील बनती है? तो साथियों काल्डेरा झील, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा देश गेहूं और चावल दोनों का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है? तो गेहूं और चावल दोनों का ही विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन, ऑप्शन नंबर बी। खनिज पदार्थों की दृष्टि से भारत का कौन सा क्षेत्र सबसे अधिक समृद्ध है? तो देखिए राइट है छोटा नागपुर का पठार। निम्नलिखित में से किसे जापान का पिट्सबर्ग कहा जाता है? तो जापान देश का पिट्सबर्ग किसे कहा जाता है? याद रखिएगा यावाता को, ऑप्शन नंबर सी। ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्गी ये किसके लिए विख्यात है? तो साथियों देखिए ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्गी ये किसके लिए विख्यात है? तो स्वर्ण उत्पादन के लिए, ऑप्शन नंबर ए। भारत में बृहत पैमाने पर जूट की खेती किस नदी घाटी क्षेत्र में की जाती है? तो राइट है ऑप्शन नंबर सी हुगली नदी घाटी क्षेत्र में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से ओंजो जनजाति के लोग किस में रहते हैं? तो ये जो भारत के केंद्र शासित प्रदेश हैं इनमें से ओंजो जनजाति के लोग किस केंद्र शासित प्रदेश में रहते हैं? तो याद रखिए अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। महाराष्ट्र स्थित पिंपरी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो महाराष्ट्र राज्य में पिंपरी ये किसके लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखिए एंटीबायोटिक उद्योग के लिए, ऑप्शन नंबर डी। गद्दी लोक निवासी है कहाँ की? यानी गद्दी एक लोक निवासी है या जनजाति है किस राज्य की? तो याद रखिए हिमाचल प्रदेश की। भारत में हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो भारत में स्थित हिमालय की सर्वोच्च पर्वत चोटी है कंचनजंगा, जो कि भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। वैसे हिमालय की जो सबसे ऊंची चोटी है वो है माउंट एवरेस्ट।
मानस पशु विहार किस राज्य में स्थित है? साथियों देखिए मानस पशु विहार ये असम राज्य में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी। देश के 100 से 200 सेंटीमीटर औसत वार्षिक वर्षा वाले भागों में किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? तो याद रखिएगा उष्णार्द्र पतझड़ वन, ऑप्शन नंबर सी। भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? तो साथियों देखिए भारत की कौन सी पर्वत श्रेणी है जो कि नवीनतम है? तो याद रखिएगा हिमालय पर्वत श्रेणी, ऑप्शन नंबर सी। अगला है निम्नलिखित में से किस स्थान पर लौह इस्पात उद्योग नहीं है? तो देखिए जमशेदपुर, दुर्गापुर और भिलाई तीनों जगह पर लौह इस्पात उद्योग है, लेकिन झरिया में नहीं है। झरिया मैंने आपको बताया कोल यानी कोयला के लिए जाना जाता है। अंतिम क्वेश्चन है क्लास का, राष्ट्रीय जल राजमार्ग संख्या एक निम्न में से किन किन नगरों के मध्य स्थित है? तो एन एच वन जो है नेशनल हाईवे वन, ये साथियों दिल्ली से अटारी जो भारत पाकिस्तान बॉर्डर है अटारी, उसको जोड़ता है, यानी दिल्ली से अमृतसर को। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। तो साथियों आज का क्लास हम लोग यहीं पर एंड करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट पेपर में आने वाले क्वेश्चंस मैंने आपको आज इस क्लास में कराया indian geography के। आपको क्वेश्चंस कैसे लगे हैं जरूर बताइए। चैनल के अंदर वेरी Important Classes मैंने अपलोड किए हैं, आप लोग जाइए और देख लीजिए। इस क्लास को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट करके बताना आपको क्लास कैसा लगा है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।